जी हाँ दोस्तों, अभी अभी आदिल खान दुरानी को लेकर इस वक्त की बुरी खबर सामने आई है। रातों रात आदिल खान दुरानी के साथ ऐसा कुछ हुआ जिससे कि उन्हें हॉस्पिटलाइज्ड होना पड़ा। क्या कुछ है खबर? क्यों Rakhi Sawant रो रो कर जो है बेहाल हो रही हैं आदिल का नाम लेकर? क्यों नमाज पढ़ती हुई नजर आ रही है लगातार Rakhi Sawant? बताएंगे इस वीडियो के अंदर। चैनल पर नए हैं जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कीजिए चैनल को, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पे जरूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, ताकि पल पल की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। इस वक्त की बुरी खबर, दुखी दुखद खबर जो है Rakhi Sawant के शोहर आदिल खान दुरानी को लेकर सामने आई है। आपको बता दें रातों रात आदिल खान दुरानी को सांस लेने में तकलीफ हुई, जिससे कि मैसूर पुलिस कस्टडी से उन्हें सीधा हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ा। डॉक्टरों की निगरानी में इस वक्त सूत्रों के हवाले से खबर आई है कि डॉक्टर के निगरानी में जो है इस वक्त आदिल खान दुरानी है और उन्हें लगातार जो है दवाइयां दी जा रही है ताकि उनकी सांस लेने की तकलीफ जो है ठीक हो सके और जल्द से जल्द वो अपने केस को लड़ सके। इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज ये आई है कि Rakhi Sawant एक तरफ जो है नमाज पढ़ रही है तो दूसरी तरफ वो ये भी चाहती हैं कि आदिल को जमानत मिल जाए, वो जमानत पर बाहर आ जाए और तनु चंडेल से जो है निकाह कर सके वो, क्योंकि तनु इस वक्त जो है आदिल की गर्लफ्रेंड और प्रेग्नेंट बताई जा रही है। लेकिन ऐसे में आपको बता दें रातों रात आदिल खान दुरानी की तबीयत को लेकर इस वक्त खबर जो है सामने आई है, बुरी खबर कि आदिल खान दुरानी को सांस लेने में तकलीफ है और वो इस दवाइयां ले रहे हैं। और आपको बता दें इस वक्त जो है हॉस्पिटल से सीधा मैसूर पुलिस कस्टडी में ले जाया गया है और उनकी अच्छी खासी देखभाल जो है डॉक्टर की निगरानी में की जा रही है। आपको बता दें लगातार वो कई दिनों से खाना नहीं खा रहे थे, जिसकी वजह से सांस की दिक्कत हुई और सांस लेने में उन्हें दिक्कत हुई, ऐसी खबर जो है सामने आई है सूत्रों के हवाले से। लेकिन आपको बता दें लगातार Rakhi Sawant जो है उनकी हेल्थ और उनके स्वास्थ्य के लिए, उनकी जमानत के लिए जो है प्रे कर रही हैं, दुआ कर रही हैं, नमाज पढ़ रही हैं और ताकि उन्हें जो है जमानत मिल सके। वेल आप ये जरूर बताइएगा कि क्या आदिल खान दुरानी को जमानत मिले या ना मिले, बेल मिले या ना मिले, जो भी आपके विचार हैं जरूर खुलकर कमेंट सेक्शन में प्रकट कीजिएगा दोस्तों। इस वक्त आदिल खान दुरानी की तबीयत जो है ठीक है बताई जा रही है, दवाइयां चल रही है, लेकिन उनकी तबीयत जो है सुधार आ रहा है, बहुत जल्द जो है वो ठीक की स्थिति स्थिति में आ जाएगी, उनकी हेल्थ जो है सही हो जाएगी। सिर्फ सांस लेने की तकलीफ थी और वो भी दो तीन दिन खाना ना खाने की वजह से जो है आदिल खान दुरानी को इस चीज का सामना करना पड़ा। लेकिन अभी उनके स्वास्थ्य की जो खबर आई है अभी अभी वो ये आई है कि वो धीरे धीरे जो है सुधार हो रहा है और इस वक्त मैसूर पुलिस कस्टडी में ही है आदिल खान दुरानी, जिनकी सलामती के लिए राखी का Rakhi Sawant जो है दिन रात प्रे करती हुई नजर आ रही हैं। आप ये जरूर बताइएगा कमेंट करके कि क्या उन्हें जमानत मिलनी चाहिए या नहीं।
को बहुत रुलाया, बीवी को बहुत सताया ना, बहुत मारा ना मुझको। Now ये चक्की पिसिंग जाना, चक्की पिसिंग।